भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता डॉक्टर सतीश पूनिया को Haryana का प्रदेश प्रभारी नियुक्त किया गया है। गौरतलब है कि करीब तीन महीने बाद Haryana में होने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनजर डॉक्टर सतीश पूनिया की नियुक्ति काफी महत्वपूर्ण है। इससे पहले उन्हें Haryana लोकसभा चुनाव प्रभारी नियुक्त किया गया था। संवाददाताओं से बातचीत में डॉक्टर पूनिया ने कहा कि Haryana में भाजपा का संगठन मजबूत है और आने वाले विधानसभा चुनाव में पार्टी पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाएगी।
जीवन से लेके समाज से लेके राजनीति तक और युद्ध में हर तरीके की चुनौतियाँ भी होती हैं, लेकिन मैं मानता हूँ कि Haryana का चुनाव पार्टी के लिए उस किस्म की चुनौती नहीं जितना प्रचारित किया गया है। लोकसभा में लोगों ने कहा जरूर था कि बीजेपी की एक भी सीट नहीं आएगी, कांग्रेस क्लीन स्वीप करेगी, बावजूद उसके भारतीय जनता पार्टी ने पाँच सीटें हासिल की, कुछ सीटें कम अंतर से हम लोगों ने लूज करी। उसके बाद हम लोगों ने उसकी एक निरपेक्ष समीक्षा भी करी है, उस चीज से हम लोग आगे आए हैं कि लोकसभा और विधानसभा का मिजाज बिल्कुल अलग होता है। विधानसभा के नाते वहाँ के तत्कालीन समीकरण, वहाँ की परिस्थितियाँ बीजेपी के हक में है। एक अच्छा मजबूत संगठन भारतीय जनता पार्टी का काम कर रहा है। पिछले दस वर्षों में वहाँ की सरकार करप्शन फ्री सरकार थी, इसका एक इम्पैक्ट Haryana के जनमानस पर है। केंद्र सरकार की जो तमाम किसान परक नीतियां हैं, जो आवाम परक नीतियां हैं, उसका असर Haryana के जनमानस पर है। तो मैं ये कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी Haryana के अंदर प्रदर्शन तो बेहतर करेगी, लेकिन बहुमत की सरकार बनाएगी। कांग्रेस ने दोनों ही मुद्दों पर जो दुष्प्रचार किया था उसको अब जवान और किसान समझ चुका है। लोकसभा में जिस तरीके से गुमराह करने की कोशिश की, रक्षा मंत्री जी ने उसको स्पष्ट किया है। मुझे लगता है कि अब दोनों ही मुद्दों के बारे में Haryana की जनता इन चीजों को समझ चुकी है, कांग्रेस का नकाब हट चुका है।